नमस्कार मैं वह विशेक जियागी भारत और उच्टेलिया का दूसरा जो वंडे मुकाबला है वह आज खेला जाएगा और इस वंडे मुकाबले को इसे पहले बड़ी ख़बर आ रही है खत्रा मनराने लगा है इस वंदे मुकाबले पे बारिश का खत्रा है मोसम विभाग का जो अनुमान है जिस तरीके से मोसम विभाग की रिपोर्ट सामने आई है उसके बाद ये खबर सामने आई है कि क्या ये वंदे मुकाबला खेला जाएगा या फिर ये बारिश में धुल पूरी खबर क्या है मैं आप लोगों को बता देता हूं दरसल खबर के मुताबिक भारत और जो उस्टिलिया का वंडे मुकाबला हो डिर्ड बजे शुरू होगा तो फैर से यह आप लोगों को पता है टाइमिंग का उसके बाद में मोसम विभाग ने जानका ही जता ही है मोसम जो है वो बदल रहा है पिछले एक दो दिन से उसी को मद्दे नजर रखते हुए आज के मैच में भी बारिश खलल डाल सकती है शाम को पांच बजे के आसपास तकड़ी बारिश हो सकती है तो अगर बारिश होगी तो जाहिर तोरपा मैच एफेक्ट होगा मैच में बाधा अब देड़ बजे से मैच शुरू होगा पांच बजे तक लगबग लगबग पहली पारी पूरी हो पाएगी अब यहां पर सवाल यह उड़ता है कि अगर बारिश हुई तो क्या कम ओवर का मैच कराया जाएगा क्या डखवत लूइस का नियम उस पर लागू किया जाएग अगर पिछ रिपोर्ट बताओं तो पिछ रिपोर्ट भी बहुत अच्छ है अच्छी बva में बौत बढेंगी बर बहुत अच्छी हो जायगी यहां पर बहुत बहुत बनेगी इसलिए यह देखा जा रहा है कि अगर यह दिलचफ पहोगा और एक हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिल सकता है अगर पूरा मैच होगा लेकिन उससे पहले बारिश बाधा डाल सकते जो मोसम विभाग की जानकारी है पांच बजे के आसपास तकड़ी बारिश यहां पर हो सकती है और वो कितनी देर होगी यह थोड़ा सा देखना होगा क्योंकि म कवर्ड कर दिया किया है मैदान को कवर्ड कर दिया आन और पूरी सुरक्षा बढ़ती जा रही है जैसे मोसम खुलेगा तो एक-दम मैच करने की कोशिस की जाएगी लेकिन उसकी बावजूर जो मोसम विभाग की जानकारी है उसके मताबिक मैच पर खत्रा मनराने लगा है आपका इस मैच को लेकर क्या कहना और जिस तरीके से मोसम खराब हो रहा है यह लेकर आपका क्या कहना कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो चलेगे तो लाइक को शेयर जरूर कर दीजिएगा तैंक्यू अनिमर्च